Hello friends, welcome back. दोस्तों 2012 में जब मैं एग्जाम की तैयारी कर रहा था उस समय मैं कई Facebook ग्रुप से जुड़ा हुआ था और अक्सर कुछ GK ट्रिक्स बना बनाकर शेयर करता रहता था और उस ग्रुप के मेंबर्स को वो काफ़ी अच्छे और आसान लगते थे। वो मुझे प्रोत्साहित करते थे और मैं ट्रिक्स बनाता रहता था। बीच में मैंने ब्रेक लिया और 2017 में एक बार फिर से Social Media में वापसी की। तब मैंने देखा कि मेरी 2012 में बनाई हुई बहुत सारी ट्रिक Social Media में ऑलरेडी वायरल हैं और काफ़ी पॉपुलर भी हैं। मुझे काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन साथ ही ये देखकर दुख हुआ कि कुछ लोगों ने मेरी ट्रिक्स को अपने नाम के यूट्यूब चैनल बनाकर और बुक्स वगैरह में प्रिंट करवाकर कॉपीराइट लेकर बेचना शुरू कर दिया है। अब अगर वो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा तो आपको लगेगा कि ये मैंने कहीं ना कहीं देखी है, सुनी है, पढ़ी हुई है, चाहे वो Facebook हो, Whatsapp हो, YouTube हो या ट्रिक की कोई बुक हो। इसलिए मैंने उन ट्रिक्स का प्रयोग करना बंद कर दिया और अब नई नई ट्रिक्स बनाता हूँ, सेम टॉपिक पर दूसरी ट्रिक्स बनाता हूँ जो कि पहले वाली ट्रिक से अच्छी हो। आज की ट्रिक बिल्कुल इसी तरह की है। मैंने भारत के सभी राष्ट्रपतियों को याद करने की ट्रिक बनाई थी जो काफ़ी पॉपुलर है और आप सभी को पता भी होगी। राजू की राधा जाकर गिरी फखरुद्दीन रेड्डी की जेल में। आप समझ ही गए होंगे मैं किस ट्रिक की बात कर रहा हूँ, लेकिन इस ट्रिक में मैंने वर्ष याद करने का आइडिया नहीं बताया था। तो आज मैं भारत के सभी राष्ट्रपतियों को उनके काल क्रमानुसार याद करने की बिल्कुल न्यू ट्रिक बनाकर आपके लिए लेकर आया हूं और इस ट्रिक में हम सभी राष्ट्रपतियों के कार्यकाल के वर्ष भी याद करेंगे। साथ ही सभी राष्ट्रपतियों के विषय में प्रसिद्ध बातों पर एक नजर डालेंगे जो मैंने कई स्रोतों से एकत्रित की है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और जिन्होंने इस चैनल GK with VK को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब करके बेल या घंटी के निशान को क्लिक कर लीजिएगा। इससे आपको समय समय पर नई नई ट्रिक सबसे पहले फ्री में मिलती रहेगी और मुझे ढेर सारा प्रोत्साहन मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले नजर डालते हैं भारत के सभी राष्ट्रपतियों पर, वो भी बिल्कुल क्रमानुसार। भारत के सभी राष्ट्रपतियों में पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो अठारह सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ तक इस धरती पर रहे। इनका कार्यकाल रहा 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक। ध्यान दीजिएगा, 26 जनवरी 1950 को हमारा देश गणतंत्र हुआ था, उसी दिन संविधान लागू हुआ था और उसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने शपथ ग्रहण की थी। अब यहाँ पे आपको वर्ष कैसे याद रखने हैं ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। एक कोड आप याद कर लीजिए, इसे मैं बाद में आपको समझाऊंगा, इससे वर्ष कैसे आपको अपने आप याद हो जाएगा। वो कोड है दोस्तों 12, 12 के बाद है 52, 52 के बाद है 53, इसके बाद 4 बार है 55, 12, 52, 53 और 4 बार 55। फिर से देख लीजिए, 12, 52, 53, 4 बार 55। अब आते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। वे भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से थे जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में प्रमुख भूमिका निभाई। उन्होंने भारतीय संविधान के निर्माण में भी अपना योगदान दिया। यह भारत के एकमात्र राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो कार्यकालों तक राष्ट्रपति पद पर कार्य किया।
सन उन्नीस सौ बासठ में अवकाश प्राप्त करने पर उन्हें भारत रत्न की सर्वश्रेष्ठ उपाधि से सम्मानित किया गया। इस चीज को आप याद कर लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। दूसरे राष्ट्रपति आए डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, 1888 से लेकर 1975 तक ये धरती में रहे। कार्यकाल इनका है 13 मई उन्नीस सौ बासठ से लेकर 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ तक। सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और द्वितीय राष्ट्रपति रहे। ध्यान दीजिएगा, ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति भी हैं और द्वितीय राष्ट्रपति। वे भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद, महान दार्शनिक और एक आस्थावान हिंदू विचारक थे। उनके इन्हीं गुणों के कारण उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने उन्हें उपराष्ट्रपति पद पर रहते हुए सर्वोच्च भारत रत्न से अलंकृत किया था। ये राष्ट्रपति बनने से पहले दो बार उपराष्ट्रपति रहे थे। ये 1933 से लेकर 1937 तक लगातार साहित्य के नोबेल हेतु नामित हुए थे। इनके जन्म दिवस 5 सितंबर को भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। हालांकि 5 अक्टूबर एक अलग से दिवस है जिसे विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसलिए यहाँ पे आप कंफ्यूज ना हो, इसे आप ध्यान रखें। तो हमने देख, शुरू में देखा था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनका हम एक शॉर्ट नेम याद कर लेते हैं राजू, राजेंद्र प्रसाद यानी राजू, ठीक है। दूसरे आ जाते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनका एक शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं राधा, ठीक है, हमारी ट्रिक में ये काम आएगा। फिर आ, आगे बढ़ते हैं, तीसरे हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं जाकिर। अब डॉक्टर जाकिर हुसैन इस धरती पर रहे अठारह सौ संतानवे से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। इनका कार्यकाल रहा 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक। डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इन्हें उपराष्ट्रपति पद पर रहते हुए भारत रत्न की उपाधि से सम्मानित किया गया। ये जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय की स्थापना दल के सदस्य थे, या यूं कह सकते हैं कि ये जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। राष्ट्रपति पद धारण करने के दो वर्ष बाद इनकी मृत्यु हो गई। ये बहुत दुखद रहा। इनका हमने जो शॉर्ट नेम याद किया था वो था जाकिर। फिर आगे बढ़ते हैं, Shri V V Giri, Shri V V Giri, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं वीवी की जगह बीबी, ठीक है। अब श्री वराह गिरी वेंकट गिरी, ये इनका पूरा नाम है। अठारह सौ चौरानवे में इनका जन्म हुआ और 1980 में इनकी मृत्यु हुई। इनका कार्यकाल रहा 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर से 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर और फिर से दोबारा 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त 1974 तक। श्री वीवी गिरी दूसरे चक्र की मतगणना में जीते थे। ये एकमात्र व्यक्ति थे जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के साथ साथ राष्ट्रपति पद पर भी रहे। इन्हें भी भारत रत्न की उपाधि से सम्मानित किया गया था। फिर है डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं अलीगढ़। अली से आपको याद आ जाएगा अली अहमद, अली शॉर्ट नेम याद कर लीजिए। डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद 1905 में इनका जन्म हुआ, 1977 में इनकी मृत्यु हुई। इनका कार्यकाल था 24 अगस्त 1974 से 11 फरवरी 1977 तक।
डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद भारत के दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इन्होंने सबसे ज्यादा अध्यादेश जारी किए, ये चीज आप याद रखिएगा। इंदिरा गांधी के कहने पर उन्होंने 1975 में अपने संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल करते हुए आंतरिक आपातकाल की घोषणा की थी। राष्ट्रपति पद पर रहते हुए भी इनकी मृत्यु हुई थी। फिर आगे बढ़ते हैं, छठवें राष्ट्रपति श्री नीलम संजीव रेड्डी। इनका हम शॉर्ट नेम याद कर लेते हैं नीली, ठीक है, नीलम संजीव रेड्डी यानी नीली, आपको याद रहेगा तो आगे ट्रिक में आपको ये काम आएगा। तो इनका जन्म हुआ था 1913 में और मृत्यु हुई थी 1996 में। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक। श्री नीलम संजीव रेड्डी आंध्र प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। ये राष्ट्रपति पद पर निर्विरोध निर्वाचित हुए थे, यानी इनके अगेंस्ट में कोई भी खड़ा नहीं हुआ था, जिन्होंने 25 जुलाई को राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की। इसके बाद से सभी राष्ट्रपतियों ने इसी तिथि को शपथ ग्रहण की है। ये भारत के पहले गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति थे। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 25 जुलाई नीलम संजीव रेड्डी ने 25 जुलाई को राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की। इसके बाद सभी राष्ट्रपति, यानी अभी भी लेटेस्ट जो राष्ट्रपति ने शपथ ग्रहण की है वो भी 25 जुलाई को ही की है। तो इनका हमने शॉर्ट नेम नीली याद किया था। फिर आगे बढ़ते हैं, ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं जेल, ठीक है, जेल से आपको याद आ जाएगा जैल सिंह। तो ज्ञानी जैल सिंह जन्म हुआ 1916 में, मृत्यु हुई उन्नीस सौ चौरानवे में। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 1982 से 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक। ज्ञानी जैल सिंह भारत के प्रथम सिख राष्ट्रपति थे जो 1972 में पंजाब के सीएम व 1980 में भारत के गृह मंत्री बने थे। अपने कार्यकाल के दौरान इन्हें ब्लू स्टार ऑपरेशन एवं इंदिरा गांधी की हत्या जैसी दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियों से गुजरना पड़ा था। तो ये चीज इनके कार्यकाल में घटी थी। फिर आगे दोस्तों श्री आर वेंकट रमन, जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में याद कर लेते हैं रमा। तो रमा से आपको याद आ जाएगा रमन और रमन से याद आ जाएगा श्री आर वेंकट रमन। श्री आर वेंकट रमन जन्म हुआ था 1910 में, मृत्यु हुई थी 2009 में। तो इनका कार्यकाल रहा फिर से वही 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे तक। श्री आर वेंकट रमन ने भारत के आठवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इससे पहले ये चार वर्षों तक भारत के उपराष्ट्रपति भी रहे। भारत छोड़ो आंदोलन में इन्होंने सक्रिय भूमिका निभाई। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, फिर है दोस्तों डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं शंकर। शंकर से आपको याद आ जाएगा कि ये शंकर दयाल शर्मा जी के बारे में बात हो रही है। इनका जन्म हुआ था 1918 में और मृत्यु हुई थी 1999 में। कार्यकाल रहा 25 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे से 25 जुलाई उन्नीस सौ तक। फिर आ जाइए शंकर दयाल शर्मा राष्ट्रपति बनने से पूर्व भारत के आठवें उपराष्ट्रपति, भोपाल राज्य के मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश राज्य में कैबिनेट स्तर के मंत्री, केंद्र सरकार में संचार मंत्री और आंध्र प्रदेश, पंजाब तथा महाराष्ट्र के राज्यपाल रह चुके थे। शर्मा जी संसदीय मानकों का सख्ती से पालन करते थे। एक बार राज्यसभा में एक मौके पर वो रो पड़े थे क्योंकि राज्यसभा के सदस्यों ने एक राजनीतिक मुद्दे पर सदन को जाम कर दिया था। राष्ट्रपति चुनाव उन्होंने जॉर्ज स्वेल को हराकर जीता था। इसमें उन्हें छाछठ परसेंट मत मिले थे। अपने अंतिम कार्यवर्ष में उन्होंने तीन प्रधानमंत्रियों को शपथ दिलाई थी। एक बार मैंने ये प्रश्न देखा था परीक्षा में कि ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे जिन्होंने अपने अंतिम कार्यकाल में तीन प्रधानमंत्रियों को शपथ दिलाई थी, तो वो थे डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। इसे आप याद रखिएगा, त्रिनेत्रधारी, ऐसे करके आप इसे याद रख लेंगे। शंकर जी का नाम है त्रिनेत्र, उनके तीन नयन हैं, ठीक है, तो उससे आपको याद आ जाएगा तीन प्रधानमंत्रियों को इन्होंने शपथ दिलाई थी। इसके बाद है दोस्तों Shri K R Narayanan, short form याद कर लेते हैं, नारायण, श्री कोचेरील रामन नारायणन। 1920 में इनका जन्म हुआ था, 2005 में इनकी मृत्यु हुई थी, हालांकि विवादित है। कार्यकाल रहा इनका 25 जुलाई उन्नीस से लेकर 25 जुलाई 2002 तक। श्री के आर नारायणन जी भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति तथा प्रथम मलयाली व्यक्ति थे जिन्होंने देश का सर्वोच्च पद प्राप्त किया था। यह एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति रहे जिन्होंने अपने कार्यकाल में किसी भी पूजा स्थल का दौरा नहीं किया। ठीक है, इनकी वास्तविक जन्मतिथि विवादों के घेरे में है, हालांकि सरकारी दस्तावेजों में यह 27 अक्टूबर 1920 है, यानी इनका जन्म 27 अक्टूबर 1920 में हुआ था, ये हमें सरकारी दस्तावेजों में मिलता है। राष्ट्रपति चुनाव में भारत के पूर्व चुनाव आयुक्त श्री टी एन शेषन इनके प्रतिद्वंदी थे। नारायणन ने विशेष रूप से कहा था, भारत के राष्ट्रपति के रूप में मैंने बेहद दुख और स्वयं को असहाय महसूस किया। कई ऐसे अवसर आए जब मैं देश के नागरिकों के लिए कुछ नहीं कर सका। इन अनुभवों ने मुझे काफी दुख पहुंचाया। सीमित शक्तियों के कारण मैं वेदना महसूस करता था। वस्तुतः शक्ति और असहायता के मिश्रण को दुखांत ही कहना चाहिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, doctor A P J Abdul Kalam, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं कलाम से कला, कला, ठीक है, कला, art, A R T art. तो इनका पूरा नाम था डॉक्टर अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। जन्म हुआ था 1931 में और मृत्यु हुई 2015 में। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति के नाम से जाना जाता है। ये भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें निर्वाचित राष्ट्रपति थे। इन्होंने भारत रत्न सहित कई प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त किए। उन्नीस में ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो से जुड़े। अब्दुल कलाम को परियोजना महानिदेशक के रूप में भारत का पहला स्वदेशी उपग्रह S L V third, S L V तृतीय प्रक्षेपास्त्र बनाने का श्रेय हासिल हुआ। 1980 में इन्होंने रोहिणी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा के निकट स्थापित किया था। इस प्रकार भारत अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष क्लब का सदस्य बन गया था। इसरो लॉन्च व्हीकल प्रोग्राम को परवान चढ़ाने का श्रेय भी इन्हें ही प्रदान किया जाता है। कलाम ने स्वदेशी लक्ष्य भेदी नियंत्रित प्रक्षेपास्त्र या गाइडेड मिसाइल्स को डिजाइन किया था। इन्होंने अग्नि एवं पृथ्वी जैसे प्रक्षेपास्त्रों को स्वदेशी तकनीक से बनाया था। इनकी देखरेख में भारत ने उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में यह अपना दूसरा सफल परमाणु परीक्षण किया और परमाणु शक्ति से संपन्न राष्ट्रों की सूची में शामिल हुआ था। यह शाकाहारी थे और इन्होंने अपना जी, अपनी जीवनी विंग्स ऑफ फायर, अक्सर परीक्षाओं में इससे संबंधित प्रश्न आया, विंग्स ऑफ फायर किसकी लिखी हुई पुस्तक है, तो वो है ए पी जे अब्दुल कलाम। तो इन्होंने अपनी जीवनी विंग्स ऑफ फायर भारतीय युवाओं को मार्गदर्शन करने वाली अंदाज में लिखी है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। बारहवीं राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं प्रतिभा, जो आगे हमें ट्रिक याद कराने में मदद करेगा। तो इनका जन्म हुआ है 1934 में। इनका कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2007 से लेकर 25 जुलाई 2012 तक। श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल व स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली महिला राष्ट्रपति तथा क्रमानुसार बारहवीं राष्ट्रपति रही हैं। राष्ट्रपति चुनाव में प्रतिभा पाटिल ने अपने प्रतिद्वंदी भैरव सिंह शेखावत जी को तीन लाख से ज्यादा मतों से हराया था। वे टेबल टेनिस की अच्छी खिलाड़ी हैं। उन्नीस सौ बासठ में एमजे कॉलेज में इन्हें कॉलेज क्वीन चुना गया था। प्रतिभा पाटिल जी के साथ पहला विवाद तब जुड़ा था जब उन्होंने राजस्थान की एक सभा में कहा था कि राजस्थान की महिलाओं को मुगलों से बचाने के लिए पर्दा प्रथा आरंभ हुई थी। और दूसरा विवाद तब जुड़ा था जब उन्होंने एक धार्मिक संगठन की सभा में अपने गुरु की आत्मा के साथ कथित संवाद की बात की थी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं श्री प्रणब मुखर्जी जी, इनका शॉर्ट नेम हम याद कर लेते हैं प्राण। प्राण से आपको याद आ जाएगा प्रणब मुखर्जी के बारे में बात हो रही है। ठीक है, इनका जन्म हुआ है 1935 में। कार्यकाल रहा 25 जुलाई 2012 से लेकर 25 जुलाई 2017 तक। दोस्तों श्री प्रणब मुखर्जी पी ए संगमा को हराकर राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हुए थे। ये भारत सरकार में वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री व विदेश मंत्री रह चुके थे। प्रणब मुखर्जी ने किताब द कोलिएशन ईयर्स 1996 टू 2012 लिखी है, ये आप याद कर लीजिएगा। लास्ट में है दोस्तों श्री रामनाथ कोविंद जी, जो हमारे वर्तमान राष्ट्रपति हैं। इनका शॉर्ट नेम हम नाथ याद कर लेते हैं तो रामनाथ हमें याद आ जाएगा। इनका जन्म हुआ है 1945 में। कार्यकाल है 25 जुलाई 2017 को जब से इन्होंने शपथ ली है तब से अभी तक लगातार इनका कार्यकाल चल रहा है। तो श्री रामनाथ कोविंद जी राज्यसभा सदस्य तथा बिहार राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव परौंख में हुआ था। कोविंद जी ने वकालत की उपाधि लेने के पश्चात दिल्ली उच्च न्यायालय में वकालत प्रारंभ की। वह 1977 से लेकर उन्नीस तक दिल्ली उच्च न्यायालय में केंद्र सरकार के वकील रहे। ये उत्तर प्रदेश राज्य से राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए। इस प्रकार कोविंद राज्यसभा के सदस्य भी रहे। वह भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता भी रहे। कोविंद जी ने राष्ट्रपति निर्वाचन में यूपीए की प्रत्याशी मीरा कुमार जी को लगभग तीन लाख चौंतीस हजार वोटों के अंतर से हराया था। तो दोस्तों, यहाँ तक हमने देखा भारत के सभी राष्ट्रपति किस लिए प्रसिद्ध रहे या उनके कार्यकाल में कौन-कौन सी प्रसिद्ध घटनाएं हुई। अब हम देखेंगे इन राष्ट्रपतियों को क्रमानुसार कैसे याद रखा जाए, साथ ही यह याद करेंगे कि किस राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का रहा। तो एक एक करके शुरू करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, हमने राजेंद्र प्रसाद का नाम रखा था राजू, राधा कृष्णन का नाम रखा था राधा, ऐसे कर करके हमने सभी के एक शॉर्ट नेम रखे थे, मैंने शुरू में आपको बता दिए थे, इन्हें आप याद रखिए। आपको जरूरत हो तो आप एक बार फिर से वीडियो देख लीजिए किसका नाम क्या याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हमें ट्रिक बनानी है, तो ट्रिक हमारी ये हो जाएगी कि राजू ने, ये राजू है, राजू ने क्या किया, राधा को, राधा नाम की कोई लड़की है, राजू ने राधा और जाकिर की बीवी को, ठीक है, राजू ने राधा और जाकिर की बीवी को अलीपुर की, अलीपुर या अलीगढ़ समझ लीजिए इसे, अलीपुर में एक जेल है आप जानते होंगे, अलीपुर की नीली जेल में, ठीक है, क्या हुआ, राजू ने राधा और जाकिर की बीवी को अलीगढ़ की नीली जेल में रमा शंकर नारायण की कला और प्रतिभा दिखाकर प्राणनाथ कहा। आप इसे चाहें तो लिख सकते हैं, राजू ने राधा और जाकिर की बीवी को अलीगढ़ की नीली जेल में रमा शंकर नारायण की कला और प्रतिभा दिखाकर प्राणनाथ कहा। ये रही बहुत ही आसान ट्रिक, इससे आपको सभी राष्ट्रपति एक क्रम से याद हो जाएंगे। अब रही बात इनके कार्यकाल की, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं। मैंने जो शुरू में आपको अंक रटने को कहा था या अंक याद करने को कहा था, बारह, बावन, तिरपन और चार बार पचपन, तो इसे आप इन्हीं के सभी के नाम के सामने लिख दीजिए। बारह यहाँ पे लिख दीजिए, यानी जिस दिन संविधान लागू हुआ देश में वो तिथि कौन सी थी, 26 जनवरी 1950। तो 26 जनवरी 1950, यहाँ पे हम तिथि छोड़ देते हैं, वर्ष याद कर लेते हैं 1950। अब 1950 में 12, यहाँ पे आप 12 लिख दीजिए, तो 1950 में जब 12 जोड़ेंगे तो हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ। तो 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक राष्ट्रपति कौन रहे, राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद 12 के बाद मैंने क्या बताया था, बावन, तिरपन और चार बार पचपन। तो यहाँ पे तो हमने 12 लिख दिया, लेकिन अब हमें एक एक अंक लिखना है। तो बावन लिखना तो पहले पांच लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे दो लिखेंगे। तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, यहाँ पे हुआ राजेंद्र प्रसाद 1950 से उन्नीस तक। अब उन्नीस सौ बासठ में ये पाँच जोड़ दीजिए आप, ठीक है, तो बासठ पाँच सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ तक। इसके बाद आइए जाकिर हुसैन, तो सड़सठ में दो जोड़िए तो दो जुड़ेगा तो कितना होगा 69। तो 1967 से 1969 तक कौन रहे? जाकिर हुसैन। इसके बाद फिर से आपको पाँच जोड़ना है तो वीवी गिरी रहे 1969 में पाँच जुड़ गया तो 1974 तक। तो ऐसे कर करके आप इसे याद रख सकते हैं। तो 12, इसके बाद पाँच दो, फिर पाँच तीन, इसके बाद पाँच पाँच और फिर पूरे पाँच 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 जोड़ते जाइए तो सभी के आपको वर्ष याद हो जाएंगे। तो ट्रिक एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ। राजू ने राधा और जाकिर की बीवी को अलीगढ़ की नीली जेल में रमाशंकर नारायण की कला व प्रतिभा दिखाकर प्राणनाथ कहा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। अगर ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए और ऐसे बेहतरीन और नए नए वीडियो नियमित रूप से और वो भी बिल्कुल फ्री में अपने स्मार्टफोन में पाने के लिए इस चैनल GK with VK को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने सब्सक्राइब करने का लिंक भी दे दिया है, उस पर क्लिक करके भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। लेकिन अगर आपको नई ट्रिक का वीडियो सबसे पहले देखना है तो नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी के निशान को जरूर क्लिक कर दीजिए।